प्रुदेश भर में अलग-अलग राज्यों से लॉकडाउन की कारण अक्ते अटके हुए प्रवासी मजदूर छात्रो और आमजन अपने ग्रह राज्यों में जाने के चुक है इनको घर पहुँचाने का कारियन लगाता राजसरकार की तरफ से किया जा रहा है राजसरकार उनकी केंद्र सरकार की सहमती के बाद विभिन राज्यों के बॉर्डर तक पहुँचाने का कारे कर रही है इसी कड़ी में शल्टर होम में अटके मध्यप्रुदेश की करीब 160 मजदूरों को अलग-अलग बसों में बिठा कर रवाना किया किया इस दौरान श्रासी नगर इसितिक शल्टर होम पर रवानगी के दौरान मजदूर अपने बीवी बच्चों के साथ घर बाफसी से खुश नजर आए हालात का जायजा लिया हमारी सम्वालाता हनुमन सिंग चारणी देश में लॉकडाउन के दौरान कहीं राजियों के मजदूर जो राजधानी जैपूर में फसे हुए थे अब उनको जो है घर वापसी हो रही है राजे सरकार के आदेशों के बाद जिल्ला पर सरसन को घर पहुंचने का काम कर रहा है आप देख सकते हैं कि ये लोग है जो सामान उठाकर ये रोडवेज की बस है इस बस के मादियम से इसमें जो है वो मजदूर है जो यहाँ पर काम करते थे मजदूर थे जो अन्य राजेयों के खास दोर से ये मद्यपरदेश के मजदूर है जिनको यहाँ पर घर बेजा जा रहा है रोडवेज की ये बस लगी है इस बस में जो है अपने परिवार के साथ ये लोग है जो अब अपने घरों की तरफ जाएगी और इस गाड़ी के मादियम से इन लोगों को जो है पहुंचाने का काम किया जीए सकते हैं कि अपना सामान साथ में लेके जा रहा है ये मजदूर क्योंकि ये जो है अब अपने घर की तरफ जा रहा है चूंकि यहाँ पर पहले वो यहाँ पर सरकार के और से इनको जो रोका गया था तो इसके बाद ये मजदूर है जो अब घर जा रहा है हमारे साथ यहाँ पर जो इन अधिकारी लगे हुए है जो इनको घर बिजने का का अभी हम इस पॉइंट टोटल 160 मजदूर MP के हैं जो 160 मजदूरों कम चार बसों में रवाना कर रहे हैं अलग अलग बॉर्डर के इसाफसे से सवाइमादोपुर बॉर्डर के एक बस रखे है जाला वाड़की रखे है और धौलपुर बॉर्डर की रखे है एक चित्ता अड़ जाएगा तो यह बस है बस का नजरा भी दिखाया आप देख सकते हैं इन लोगों को जो है यहां से इसी बस में बिठाये गया है इसके लावा और भी बसे हैं उस बस के मादियम से इन मजदूरों को घर पहुंचाना का काम किया जा रहा है तो परसासन की तरब से यह छोटे एक महा से यहां पर जो है अटके हुए थे तो अब इनकी जो है घर वापसी हो रही है यह एक अच्छा संकेत है सरकार की तरफ से कि उन मजदूरों को अपने घर तक पहुंचाए जाए जो मजदूर जो है अब यहां पर अटके हुए थे तो उनको घर पहुंचाना सरकार की तरप से एक जरूरी कदम और अच्छा कदम माना जा सकता है ताकि ये घर जाकर खुश नजर आ सके कैमरा परसंद सुनिल कुमार के साथ हनुमन सिंग चारण एवन टीवी जैपूर